शुरू अल्लह के नाम से जो बड़ा महरबान नहायत रहम वाला है यानि काफिरों पर आसान नहोगा हमें उस शक्स से समझ लेने दो जिसको हमने अकेला पैदा किया और माले कसीर दिया और हर वक्त उसके पास हाजिर रहने वाले बेटे दिये और हर तरह के सामान में वसद दी अभी खाईश रखता है कि और ज्यादा दी ऐसा हर्गिस नहीं हो पिर तेवरी चड़ाई और मू बिगार लिया फिर पुष्ट फेर कर चला और कुबूल हक से गरूर किया फिर कहने लगा ये तो जादू है जो अगलों से मुतसिल होता आया है फिर बोला ये खुदा का कलाम नहीं बलके बशर का कलाम है हमन करीब उसको सकर में दाखिल करें और हमने दोजख के दारोगा फरिष्टे बनाए हैं और उनका शमार काफिरों की आजमाईश के लिए मुकर्र किया है और इसलिए कि एहल किताब यकीन करें और मौमिनों का इमान और ज्यादा हो और एहल किताब और मौमिन शक्त न लाएं और इसलिए कि जिन लोगों की दि हिदायत देता है और तुम्हारे परवर्दिगार के लश्करों को उसके सिवा कोई नहीं जानता और ये तो बनी आदम के लिए नसीहत है हाँ हाँ हमें चांद की गसम और रात की जब पीछ फेरने लगे और सुभा की जब रोशन हो के वो आदम एक बहुत बड़ी आफ़त है और बनी आदम के लिए मुझी बेखाफ जो तुम में से आगे बढ़ना चाहे या पीछे रहना चाहे हर शक्स अपने आमाल के बदले गुरू है मगर दाहनी तरफ वाले नेक लोग के वो बागहाए बहिश्ट में होंगे और पूछते होंगे यानि आग में जलने वाले गुनाहगारों से के तुम दोजख में क्यूं पड़े वो जवाब देंगे के हम नमाज नहीं पढ़ते थे और ना फकीरों को खाना खिलाते थे और एहल बातिल के साथ मिलकर हक से इनकार करते थे और रोज जज़ा को जुटलाते थे यहां तक कि हमें माउत आ गई तो इस हाल में सिफारिश करने वालों की सिफारिश उनके हक में कुछ फाइदा न देगी उनको क्या हुआ है कि नसीहत से रूगरदा हो रहे हैं गोया गदे हैं कि बिदक जाते हैं यानि शेर से डर कर भाग जाते हैं असल यह है कि उन में से हर शक्स यह चाहता है कि उसके पास खुली हुई किताब आए ऐसा हर्गिस नहीं होगा हकीकत यह है कि उनको आखिरत का खौफ ही नहीं कुछ शक नहीं कि यह नसीहत है तो जो चाहे इसे याद रखे और याद भी तभी रखेंगे जब खुदा चाहे वही डरने के लाइक और बख्षिश का मालिक है